Hi guys welcome back आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ज़्यादा स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे iOS 17.1.2 के अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद अपने iPhone में इन सेटिंग्स को ज़रूर आप इनेबल कर लेना। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि जब भी कोई नया iOS वर्जन रिलीज़ होता है तो नए नए अपडेट्स आपके डिवाइसेस में आते हैं एप्लीकेशंस के रिलेटेड और कुछ ऐसी सेटिंग्स होती हैं जिनके बारे में आपको ज़रूर पता होना चाहिए, इनको ज़रूर आपको चेंज करना चाहिए। सबसे पहले गाइस आपको यहाँ पर सेटिंग्स को ओपन करना है। सबसे पहले आपको बता दूं कि ये जो अपडेट है Apple ने क्यों प्रोवाइड करा है और क्यों ये इम्पोर्टेंट है हर किसी डिवाइस के लिए, क्योंकि बहुत से यूज़र्स को इश्यूज फेस हो रहे थे, जैसे कि उनका जो कीबोर्ड है वो ओपन नहीं हो रहा था, बहुत से लैगिंग इशू चल रहे थे कीबोर्ड से रिलेटेड। पुराने वाले अपडेट में उसको Apple ने फिक्स किया और साथ में यहाँ पर वाईफाई से रिलेटेड इश्यूज़ देखने को मिल रहे थे। वाईफाई का जो पुअर कनेक्शन इशू था वो पुराने अपडेट में काफ़ी ज़्यादा फेस हो रहा था यूज़र्स को, उसको Apple ने फिक्स किया है। अगर आपका ये इशू स्टिल इस अपडेट में आपको फेस हो रहा है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको सेटिंग्स को ओपन करना है, जनरल पे टैप करो और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ट्रांसफ़र और रीसेट iPhone. तो आपको इस ऑप्शन के ऊपर सिंगल टैप करना है और यहाँ पर आप देख सकते हो रीसेट के ऊपर अगर आप टैप करोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी ये सेटिंग्स। तो यहाँ से आपको रीसेट नेटवर्क्स को इनेबल करना है, जिसके साथ क्या होगा कि आपके जितने भी वाईफाई कनेक्शन आपने कनेक्ट किए होंगे अपने वाईफाई में वो सारे के सारे रिमूव हो जाएंगे और आपको यहाँ पर री इंस्टॉल करना है इन वाईफाईज़ को अपने डिवाइस के ऊपर, मतलब कि फिर से आपको कनेक्ट करना है। और इसके साथ आपका जो पुअर कनेक्शन इशू होगा आपके वाईफाई में वो बिल्कुल यहाँ पर फिक्स होने वाला है इस नए अपडेट में। इसलिए आपको इनको ज़रूर यहाँ पर रीसेट करना है अगर आपको ये इशू अभी तक भी फेस हो रहा है वाईफाई से रिलेटेड। उसके बाद जो तो सेकंड नंबर के ऊपर जो इशू फेस हो रहा था वो था यहाँ पर नोटिफिकेशन से रिलेटेड। नोटिफिकेशन थी कुछ ऐसी एप्लीकेशंस की वो डिलीवर नहीं हो रही थी। अगर आपने यहाँ से कुछ ऐसी एप्लीकेशंस की नोटिफिकेशंस को यहाँ से ऑफ़ कर रखा है तो उनको आपको तुरंत यहाँ से ऑन कर देना है, जिसके साथ आपको नोटिफिकेशंस आपकी लॉक स्क्रीन के ऊपर शो होने वाली हैं, जो भी नोटिफिकेशन आएगी जिस किसी भी एप्लीकेशन में से। उसके बाद यहाँ पर ये इस अपडेट में कोई भी आपको बैटरी ड्रॉप का इशू देखने को नहीं मिलने वाला है। मैंने भी इंस्टॉल किया इस अपडेट को, 97% है हेल्थ मेरे iPhone 13 की, तो कोई भी इसमें डाउनग्रेडिंग देखने को नहीं मिली। उसके बाद बात आती है एप्लीकेशंस को अपडेट करने की। आपको अपनी एप्लीकेशंस को अप टू डेट रखना है, लॉन्ग प्रेस करो और यहाँ पर आपको अपडेट्स के ऊपर टैप करना है। जैसे ही यहाँ पर अपडेट्स के ऊपर टैप करोगे आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी आपकी ये एप्लीकेशंस। जो भी एप्लीकेशन आपका अपडेट रिक्वायर कर रही है आपको उस एप्लीकेशन को अप टू डेट रखना है, जिसके साथ आपकी एप्लीकेशंस में आपको कोई भी क्रैशिंग इशू देखने को ना मिले। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स हैं जिनको आपको अभी कभी चेंज कर लेना चाहिए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में। So thanks for watching.